मस्काल आप देख रहे हैं इगमासान.com मैं हूँ आपके साथ दिक्षभ हनुरिया हरियाना की पालिपत में एक महिला विधायक को एक शक्स द्वारा थपड़ मानने का मामला साम दिया है दरसल गाउं सर्देडी में शेत्री विधायक संतोष चोहान ने कालिक्रम की बाद लोगों की सबस्याएं सुन रहे थी इस दरान तल्विंदर नामक शक्स महिला को थपड़ चड़ दिया तल्विंदर को पुलिस द्वारा की रफ्तार कर दिया है आज मैं तेनू जड़ांगा नी मैं तेनू जान से मारांगा इनी शब्दो को कहकर गाउं के तल्विंदर ने विधायक संतोष चोहान सार्वान को थपड़ चड़ दिया दरसल विधायक गाउं में हुए कालिक्रम की बाद लोगों की समस्याएं सुन रहे थी तब ही यूवक आया और अचानक से विधायक को थपड़ जड़ दिया ये सब होता दुएक आसपास के लोगों ने यूवक को पकड़ कर उसकी जम कर पिटाए कर दी और उसे पुलिस के हवाले कर दिया इसके बाद विधायक गाउं सिहंगड के रेस्चाऊस में चली गई पुलिस ने आरोपित तलविंदर के खिलाफ केस तरच कल लिया है प्रत्यक्ष दैशियों द्वारा ये बताया जा रहा है कि विधायक लोगों से बात कर रही थी और उनकी समस्या का समाधान करने को कह रही थी इतने में ही तलविंदर ने अचानक विधायक को थपड़ मार दिया ये पता नहीं चल पाया है कि तलविंदर क्या समस्या लेकर विधायक के पास आया था जैसे ही घटना की सूचना तलविंदर की माता पिता को लगी पुलिस द्वारा गाओं के सरपंच की शिकायत पर तलविंदर के खिलाफ केज दर्ज कर लिया गया है। तलविंदर के माता-पिता का ये कहना है कि उनका बेटा दिमागी रूप से बीमार है। लेकिन सत्ता पक्ष से मामला जुड़े होने के चलते पुलिस द्वारा तमाम धाराएं लगा कर तलविंदर को सलाखों के पीछे डाल दिया गया है। पुलिस ने तलविंदर पर साजिश रचने, मार पीट करने, सरकारी ड्यूटी में बाधा पहुचाने और जान से मारने की धमकी देने का मामला दर्स किया है। ये सब होता देख लोगों का गुसात तलविंदर पर फूट पड़ा और उन्होंने उसकी जम कर पिटाई कर दी। तलविंदर के माता पिता डॉक्टर की परची लेकर विधायक से मिलने पहुचे लेकिन विधायक उन से मलाकात नहीं कर पाए। दोनों ही माता पिता मीडिया के आगे रो रहे थे और ये बता रहे थे कि उनके बेटे की दिमागी हालत खराब है। उसने पहले भी एक बस को शतिग्रस्त कर दिया था और उसका हरजाना हमें भरना पड़ा था। दोनों माता पिता परिशान हैं लेकिन पुलिस द्वारा अलविंदर लेकिन पुलिस द्वारा तलविंदर को गिरफतार कर उसे पूछताच की जा रही है।